Hello guys, welcome back to our channel. My name is Mukesh Kumar. तो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू यूनिवर्सिटी बीएड के ऊपर। इस वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट एक ही बात पूछ रहे हैं कि सर इस बार वेटिंग लिस्ट निकलने के कितने चांस है, कितने नहीं है। ठीक है, तो इसके बारे में हम बात कर लेंगे कि वेटिंग लिस्ट इस साल निकलेगी या नहीं निकलेगी। मैं हालांकि पिछले साल का डेटा आप लोगों के साथ साझा करूंगा, उसके बेसिस पे बताऊंगा कि वेटिंग लिस्ट निकलने की कितनी पॉसिबिलिटी है और किन कैंडिडेट के लिए वेटिंग लिस्ट का फ़ायदा होता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट यही पूछ रहे थे कि सर काउंसलिंग प्रोसेस कब तक होगा, एक्चुअली में हमें वो बता दो, क्योंकि बहुत टाइम हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है, मेरिट नहीं आई है। सबसे बड़ा इशू यह है कि डिपार्टमेंट की तरफ से merit list कब तक जारी की जाएगी। देखिए, अगर मैं बात करूं तो इसके ऑफिशियल वेब पेज पे देखिए गाइस, इसकी जो इग्नू रीजनल सेंटर दिल्ली थ्री का जो merit list निकाली गई थी पिछली बार, हालांकि बहुत सारे इसमें रिजर्वेशन भी दिए गए थे, आप लोगों को यहाँ पर साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा। टोटल जो रिजर्वेशन आप लोगों को दिए गए थे यहाँ पर देख सकते हैं टू टू फाइव दिए गए थे, मतलब शेड्यूल कास्ट के लिए एसटी कैटेगरी और ओबीसी जनरल कैटेगरी, इस तरीके से आप लोगों की सीटें बांट रखी थी। ठीक है, और यहाँ पर जो रिजर्वेशन थे फिजिकल हैंडीकेप और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, तो इसके प्रावधान के लिए भी यहाँ पर सीटें बांट रखी थी। हालांकि जो इसकी कट ऑफ थी, तो ये कट ऑफ इस प्रकार से गई थी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो पहली जो कट ऑफ गई थी, हालांकि मैं अभी बताऊंगा इसमें वेटिंग लिस्ट का कितना क्या प्रोसेस रहता है। यहाँ पर पीएच कैटेगरी की फिजिकल हैंडीकेप की है, यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से कट ऑफ गई थी। हालांकि आप लोगों के अगर फिफ्टी टू भी बन रहे थे तो उस टाइम पे फिजिकल हैंडीकेप दो हज़ार तेईस के बेसिस पे आप लोगों का सिलेक्शन हो गया होता। अगर यहाँ पर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर आप लोग साफ-साफ देख सकते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो प्रोविजनल कंफर्म लिस्ट है, ये कंफर्म लिस्ट है गाइस, आप लोग यहाँ पर देख लेना, कंफर्म लिस्ट है प्रोविजनल सर्टिफिकेट की। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से आपकी मतलब ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की कट ऑफ गई थी जो दिल्ली वाले। यहाँ पर तो लास्ट जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की गई थी वो फिफ्टी सेवन गई थी, बहुत कम गई थी। और यहाँ पर अगर मैं जनरल कैंडिडेट की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि दिल्ली की कितनी गई थी, नाइन्टी टू तक चली गई थी, हाईएस्ट कट ऑफ नाइन्टी टू तक गई थी। और लोएस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए लोएस्ट eighty four, eighty three, eighty two, यहाँ पर एटी टू तक आ गया या एटी वन, ये जनरल कैटेगरी वाली लिस्ट है एटी तक आई। देखिए यहाँ पर एटी तक जनरल कैटेगरी की गई थी, यहाँ पर आप लोग साफ-साफ देख सकते हैं। इस प्रकार से आप लोगों का एससीबी कैटेगरी का आप लोग देख सकते हैं हाईएस्ट एटी थी और लोएस्ट यहाँ पर आप लोगों को 75 दिखाई दे रही है। और ओबीसी कैटेगरी की भी आप लोग देख सकते हैं 80 गई थी। जो कैंडिडेट दिल्ली, नोएडा, कोलकाता, मुंबई इस वाले जोन से बिलोंग कर रहे हैं तो गाइस और लखनऊ, तो इन जोनों की ऐसी कट ऑफ आप लोगों को देखने को मिलेगी। और ओबीसी की 80 गई थी और लोएस्ट यहाँ पर देख सकते हैं 71 गई थी, ठीक है। और एसटी कैटेगरी की 80 थी, लोएस्ट की बात करें तो 72 थी। ये दिल्ली जोन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। हालांकि मैं आपको कंफर्म लिस्ट के बारे में बताऊंगा किन कैंडिडेट के लिए वेटिंग लिस्ट निकाली जाएगी, किस जोन से निकाली जाएगी और किन जोनों में वेटिंग लिस्ट का कोई प्रावधान नहीं है, तो उसके बारे में बता दूंगा। जो कैंडिडेट हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करे तो गाइस प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। अगर मैं देखिए वेटिंग लिस्ट की बात करूँ दिल्ली की, तो देखिए गाइस यहाँ पर अगर मैं 2022 की भी बात करूँ दिल्ली की, दिल्ली वन की, तो यहाँ पर देखिए 85 तक गई थी। इस तरीके से आप लोगों को कट ऑफ देखने को मिली थी। और मैं नीचे स्क्रॉल करूँगा और इस वीडियो में आप लोगों को थोड़ा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, क्योंकि आप लोगों का जब काउंसलिंग होगा ना, और काउंसलिंग के लिए बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि काउंसलिंग सर कब तक हो सकती है, इसके बारे में बता दो। इस प्रकार से आप लोगों की कट ऑफ है। पहले तो ये देख लो, ये फाइनल मतलब शॉर्ट लिस्ट है जो कंफर्म वाली है, ठीक है। इसमें चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे पीडब्ल्यूडी हो और मतलब चाहे जनरल कैटेगरी हो, सबके मतलब इसमें मार्क्स में नाम आए आ रखे थे। यहाँ पर देख सकते हैं सिक्सटी टू फिफ्टी सेवन इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला था। और यहाँ पर अगर मैं वेटिंग लिस्ट का प्रावधान की बात करूँ तो देखिए वेटिंग लिस्ट भी निकाली, ये है गाइस वेटिंग लिस्ट। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग साफ साफ कैटेगरी वाइज वेटिंग लिस्ट निकाली गई थी। और यहाँ पर जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है वेटिंग लिस्ट का क्या प्रावधान रहता है, ये इनरोलमेंट नंबर है पीएच कैटेगरी का, 48 तक इनको वेटिंग लिस्ट में रखा जाता है। अगर जनरल कैटेगरी की हम बात करें तो ये गाइस देख सकते हैं साफ साफ जनरल कैटेगरी का यहाँ पर 79 तक लोएस्ट रहा था। और यहाँ पर और स्क्रॉल करेंगे तो आप लोगों को और भी कम देखने को मिलेगी। यहाँ पर 78, 77, यहाँ पर एक्चुअली में जो जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट थे वो 77 लास्ट वेटिंग लिस्ट के लिए प्रावधान रखा गया था। और बहुत सारे जोनों में वेटिंग लिस्ट मतलब निकाली तो जाती है और बच्चे पूछ रहे हैं कि सर वेटिंग लिस्ट का क्या फ़ायदा होता है, तो वेटिंग लिस्ट का मैं बता देता हूँ आप लोगों को किस प्रकार से का। एससी कैटेगरी का भी आपने देख लिया होगा, इस प्रकार से आप लोगों की वेटिंग लिस्ट लगी थी। और यहाँ पर ओबीसी कैंडिडेट की 71 और 70 तक, यहाँ पर 69, 67, 65, 64, 63, 62 तक ओबीसी कैटेगरी की यहाँ पर वेटिंग लिस्ट का प्रावधान निकाला गया था। ये वो वाले बच्चे हैं जो वेटिंग लिस्ट में इनका इनरोलमेंट नंबर आ रखा है। और एसटी कैटेगरी से आप लोग देख सकते हैं इस प्रकार से आप लोगों की रही थी। हालांकि इस बार कितने चांसेस है आप लोगों के, पहले मैं ये बता देता हूँ। इस बार आप लोगों को चाहे किसी भी आप आरसी से बिलोंग कर रहे हो, वेटिंग लिस्ट का प्रावधान हमेशा रखा गया है और वेटिंग लिस्ट निकलेगी ही निकलेगी आप लोगों की जोन वाइज, ठीक है। चाहे आप किसी भी जोन से बिलोंग कर रहे हो, भुवनेश्वर, मुंबई, किसी भी जोन से, ठीक है। तो वेटिंग लिस्ट का ये प्रावधान है। और थोड़े आप काउंसलिंग के लिए बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं, तो देखिए देखिए गाइस, यहाँ पर अगर हम बात करें, देखो यहाँ पर आप लोगों के पास जब भी आप शॉर्ट लिस्टेड हो गए तो आप लोगों के पास ऐसा मेल आएगा आप लोगों के पास, देख लेना। जो जो कैंडिडेट के पास अभी तक तो किसी डिपार्टमेंट की तरफ से कोई सी भी आरसी से मेल नहीं सेंड किया गया है। यहाँ पर डियर कैंडिडेट आप लोगों के बारे में बता रखा है कि इतनी आप लोगों की पेमेंट देने पड़ेगी। जो भी आपको लिंक ये प्रोवाइड करवाएगी आपकी जो रजिस्टर्ड मेल आईडी पे, उस लिंक पे आप लोगों को ये पेमेंट करने पड़ेगी। इस तरीके से आप लोगों को इन्होंने दिखा रखा है। और यहाँ पर इन्होंने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, आप बहुत सारे स्टूडेंट ये बोल रहे थे कि सर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट कौन कौन से है, तो ये रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है। पहला पैरा मैं एक एक करके आप लोगों को बता दूँ तो ज़्यादा बड़ा नहीं है। हालांकि बहुत से स्टूडेंट अभी भी गलती करेंगे, जब इसको देख लेंगे तो गलती नहीं करेंगे, ठीक है। अगर मैं पैरा वन की बात करूं तो original BEd entrance test admit card, hall ticket and copy downloaded result, आप लोगों का जो एडमिट कार्ड होगा वो आप लोगों को लेके जाना पड़ेगा। और जो आपके पास इसकी कॉपी, रिजल्ट की जो कॉपी होगी, जो रिजल्ट आपने देखा होगा उसकी एक कॉपी ज़रूर निकाल के रखें, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वो काम आएगा जब काउंसलिंग आप लोगों की होगी। अगर मैं दूसरे पैराग्राफ की बात करूं तो इस पैराग्राफ में ये लिखा हुआ है, आपने high school, secondary, senior secondary, graduation और post graduation marksheet certificate scan from the original in respect of candidate who who acquired a degree bachelor. चाहे आप लोगों के पास ये डॉक्यूमेंट होने चाहिए, आप लोगों की जो मास्टर और मतलब मास्टर डिग्री कर रखी है, बैचलर डिग्री कर रखी है, तो आप लोगों को अपना जो भी ये पोर्टल देंगे उस पर आप लोगों को अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा भी है upload proof of study centre, और जो भी आपका आरसी होगा उसके माध्यम से। अगर यहाँ पर थर्ड पैरा की बात करूँ तो बहुत सारे स्टूडेंट के पास यही दिक्कत है कि सर एनसीटी क्या है। तो एनसीटी आप लोगों को पता है कि आप लोगों ने एनसीटी रिकॉग्नाइज सर्टिफिकेट ही ले रखा होगा। तो यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप लोग साफ-साफ देख सकते हैं यहाँ पर क्या क्या रखा है। थर्ड पैरा के अंदर NCT certificate, seat certificate, recognise teacher education programme completed through face to face mode. यहाँ पर अगर मैं फोर की बात करूँ तो अगर देखिएगा इस यहाँ पर एनसीटी रिकॉग्नाइज आप लोगों ने कर रखा होगा वाला सर्टिफिकेट, और फोर्थ पैरा में ये लिख रखा है जो एनसीटी सर्टिफिकेट आप लोगों ने कर रखा है उसकी अपलोडेड स्कैन कॉपी चाहिए होगी, जो कि आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाई गई लिंक पे। और फिफ्थ पैरा ये कह रहा है आप लोगों का, अगर यहाँ पर मैं बात करूँ if you belong to any reserve category, आप लोगों के पास कोई ना कोई कैटेगरी होगी, चाहे S C, S T, P W D, P H, मतलब ये सब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, तो आप लोगों को रिलेवेंट कॉपी इसका सर्टिफिकेट अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर फाइव सिक्स्थ पैरा आप लोगों का ये बता रहा है, मैं जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा बड़ा ना हो जाए। और यहाँ पर जो कैंडिडेट ओबीसी कैटेगरी के, आप बहुत सारे स्टूडेंट ये बोल रहे थे ओबीसी तो कभी रिन्यू नहीं होता है, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ ओबीसी सर्टिफिकेट रिन्यू होता है। मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था, और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे वो बोल, बोल रहे थे कि सर कब से होने लग गया है ओबीसी रिन्यू। तो ओबीसी सर्टिफिकेट रिन्यू होता है आप लोगों का जब भी पुराना हो जाएगा तीन साल से। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इनकम सर्टिफिकेट भी यहाँ पर साफ साफ कह रखा है। यहाँ पर अगर मैं पढ़ूँ तो यहाँ पर आप लोगों का इनकम सर्टिफिकेट मस्ट है for the claiming of OBC non creamy layer seat, the certificate not older than three year, मतलब कि तीन साल पुराना आप लोगों का ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए। यहाँ पर अगर मैं सेवन्थ पैरा की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगों की कुछ ज़्यादा खास नहीं कह रखा है। जो पीएच कैंडिडेट है वो आप लोगों की forty percent disability bar window certificate आप लोगों को लगाना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पर फिफ्थ एट पैरा की बात करूँ तो यहाँ पर साफ साफ क्या रखा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं by the applicant who is the name change. अगर आपका दसवीं
इसमें ये कहा गया है जब भी आपने कभी नाम चेंज करवाया है अपने, चाहे हाई स्कूल में मतलब कि कर रखा है, तो आपको यहाँ पर पूरा का पूरा मेंशन दे रखा है कि एक एफिडेविट लगाना पड़ेगा, आप लोगों को बताना पड़ेगा कि आप लोगों ने कहाँ पर कहाँ पर अपना नाम चेंज करवाया। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रावधान रखा गया है। अगर मैं अगले की बात करूँ तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं, जब भी आपने कुछ ना कुछ करा होगा तो ये सर्टिफिकेट आप लोगों को देख लेना। अगर मैं लास्ट पैरा की बात करूँ तो लास्ट पैरा में यही कह रखा है, कुछ खास नहीं है। आपको original certificate from recognise upper primary secondary higher senior secondary school जो प्रोवाइड करवाता है, आप लोगों को एक इंटर्नशिप आप लोगों ने दी होगी। जब भी आप मतलब इनकम सर्टिफिकेट लगाओगे तो आप लोगों को ये इंटर्नशिप का फॉर्म भरना ही भरना पड़ेगा। ये ये इंटर्नशिप का फॉर्म आप लोगों को मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा। हालांकि पिछले साल का भी मैंने बहुत सारे बच्चों को प्रोवाइड करवाया था। तो ये था थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर ये हमारा थोड़ा वेटिंग लिस्ट का क्या प्रावधान है, कब आएगा कब नहीं आएगा। तो I hope थोड़ा सा भी आपको पता चल गया होगा। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ कि काउंसलिंग कब तक होगी, देखिए काउंसलिंग का प्रोसेस आप लोगों को मैं बताऊँ तो काउंसलिंग जो प्रोसेस हो सकता है आप लोगों का होली के बाद हो सकता है, पच्चीस मार्च से बाद हो सकता है, क्योंकि अभी तक मतलब कि इनकी तरफ से कोई फर्स्ट merit list जारी नहीं की गई है। हालांकि आप लोगों को डिपार्टमेंट जल्दी जारी किया जाएगा कि आरसी पे मतलब किसी भी आरसी पे पहले अपलोड किया जाएगा और उसके आरसी के माध्यम से धीरे धीरे जितने भी आरसी होंगे सब पे धीरे धीरे आप लोगों का आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये प्रोसेस रहने वाला है 2024 का। I hope थोड़ी सी भी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो गाइस प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना है, क्योंकि इससे रिलेटेड हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती है। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। जब तक के लिए thank for watching.